इसपार सॉपिंग में हम आ गए हैं और ये है कुछ इसपार सॉपिंग का एरिया और ये है हमारा टॉली जिसमें हम समाल लिए हैं और ये देखिए ये वन गेट वन फ्री है एक लोग है तो ये आपको फ्री मिलेगा बहुत ही अच्छा ओफर है और भी सामने बहुत कुछ है तो यहाँ पे यह आपका एरिया है इनका स्पार मॉल का इसके अंदर असलाम वालेकुम एव्रिवान वेल्कम तो मैं न्यू एनदर ब्लॉग वीडियो आज का ब्लॉग बहुती मज़ेदार होने वाला है मैं आगया फाइनली M.G.F. मेट्रोपुलिस मॉल पे और मैं अभी स्पार स्वापिंग पे जाओंगा जो की एक स्वापिंग सेंटर है बहुती समान हमें वाँ पे खरीदने को मिलता है सब कुछ मिलता है तो ओ एक स्वापिंग सेंटर है तो हम ये M.G.F. मेट्रोपुलिस मॉल के अंदर है माइनस वण मतलब लोवार ग्लाउन फ्लोर पे है तो अभी हम फाइनली चल रहे हैं लोवार ग्लाउन फ्लोर पे इस पार पे ये देखिए बहुत ही अच्छे लग रहा है ये मॉल को ये M.G.F. मेट्रोपुलिस मॉल है मैं मॉल भी आप लोगों को दिखाऊंगा तो चलिए देखिए कितने अच्छे से सजाया है बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने को तो अभी फाइनली हम नीचे जा रहे है माइनस वन पर भी जा रहे हैं ये देखिए हम उतार रहे हैं और अभी चलेंगे इस पार पर भी और मॉल को भी मैं अब लोग को दिखाऊंगा तो चलिए हमारा ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं और ब्लॉग में हम देखते हैं Spar Shopping Center और यहां पर बहुत ही मज़ह आने वाला है यहां पर हम shopping करेंगे बहुत कुछ लेंगे तो अब लोग देखिए कितना offer मिलता है क्या क्या मिलता है सब हम आप लोग को बताएंगे सब बताएंगे आप लोग को तो block में वने रहिए तो फाइनली हमने मेट्रोपुलिस मॉल की बेसमें पे आगे हैं माइनस वान पे आगे हैं और ये अभी मॉल के अंदर एंटर कर रहे हैं ये देखिए इस साइट से इसपार का बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे सामने ही इसपार है तो आप लोग को मैं इसपार जरूर दिखा हूँगा और मार्केटिंग करेंगे हम तो वह भी आप लोग के साथ सेयर करूँगा यह है एंट्री गेट यहां से हम एंट्री करेंगे तो फाइनली मैं आगे चलता हूँ आप आगे पहले आप लोग को मॉल को दिखाता हूँ मैट्रोपुलिस मॉल का कुछ नजारा कैसे लगता है मॉल देखने को तो चलिए मैं आगे जा रहा हूँ और आप लोग को दिखाऊंगा नीचे से देखने में कैसा लग रहा है यह देखिए मॉल के अंदर इंटर कर लिए हैं और हम और यह सौपिंग करने के लिए बहुत सारे दुकान बहुत सारे सौप और चलिए आ बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है यह मॉल एम जी मैट प्लीस मॉल है यह एम जी रोट पर है देखिए वाव बहुत ही अच्छा लग रहा है बेसमेंट से माइनस वान से बहुत ही अच्छा लग रहा है यह बच्चों का खेलने का सीजे यहां पर आपका कोई छोटा बच्चा कोई है छोटा तो यहां पर खेल सकता है खेलने का बहुत ही अच्छा है यहां पर और यह देखिए यहां पर सामने आपका बहुत सारे कपड़े का सौप कपड़े का देखिए मॉल को देखिए कितना अच्छा लग रहा नजारा देखिए कितना अच्छा लग रहा है, यह बारिशता रेस्टुएंट यहां पर खाना पीना सब खा सकते हैं, यह एक्चली इस मॉल पर बहुत कुछ है आप जो कुछ भी ऐसे यहां पर देखना चाते हैं, देख सकते हैं, यहां पर खरीदना चाते हैं, खरीद सकते ह जैसे की बहुत सारे साफ है आप यहां से बहुत कुछ खरिच सकते हैं खाने का चीच कपड़े का पहनने का लेने का ऐसे लेडिस का जैन्स का सफ का चीच बहुत ही अच्छे तरीके से यहां पर आप लोगों मिल जाए यह देखिए वरिस्ता मॉल देखिए बहुत ही अच्छ यह बच्चों का खेलने वाला कितना अच्छा लग रहा है यह सब खेल रहा है तो अभी हम चालेंगे इस पार स्वापिंग सेंटर पे जो कि एक बहुत बड़ा और बहुत नाम किया हुआ स्वापिंग सेंटर है जहां से बहुत सारे आदमी आता है इसको यहां से स्वापिंग करने के लिए तो अभी का time में कुछ offer चल रहे है तो अभी तो और भी जादा आदमी आ रहा है हुआ वाँ Пे जादा आदमी और आदमी हो रहा है वाँ पे तो चलिए हम चलते हैं isparm पे तो finally guys देखिए यह isparm का area है देखिए isparm के sticker लगा हुआ हए तो मैं अभी जा रहा हूँ entry gate के सामने और ये जा रहा है मेरा भाई बड़ा भाई है वो तो अभी जा रहे हैं एक साथ हम और ये देखिए इस पार की entry gate finally हम entry कर रहे हैं finally guys हम ले entry करी लिया और अभी पहला काम हमारा एक है जो की हमें पहले एक टॉली लेना है उसके बाद हम सौपिंग करेंगे तो चलिए पहले हम एक टॉली लेते हैं और लेने के बाद चलेंगे सौपिंग करने तो finally guys देखिए यहां पे सामने ही यह देखिए बहुत सारे टॉली रखा हुआ है आपको जो चाहिए आप ले सकते हैं यह देखिए तो हमने एक टॉली चुछ कर लिए यह रेट वाला लेते हैं यह यह भाई ले रहा है एक ग्रेट वाला तो finally guys यह देखिए एक टॉली ले लिया हमने और अभी चल रहे हैं सौपिंग करने के लिए वाउ बहुत ही अच्छा देखिए यह इस साइट के एरिया सैम्पू बगारा और देखिए सैम्पू बगारा इस साइट बहुत ही साइट है जो की एक एक साइट में अलग अलग चीच लगे हुए है आपको जो पसंद आए वो अब ले लो यह देखिए यहां से और यह देखिए साबन के रिए पे साबन बगारा आप जो भी लेना सकते हैं यहां से ले सकते हैं यह बील अपको बाद में होगा तो फाइनली गाइस हम लोग अभी सौपिंग कर रहे है यह भाई ले रहा है जो भी लेना है और यहां पे सस्ता भी मिल जाता है यह हैंडवास यहां पे हैंडवास बगारा बहुत सारे यह हमने हैंडवास ले लिया और चलते हैं आगे यह है आपका कंबल बगारा तो यहां पे आप कंबल बगारा का पड़े डस्टर और वह भी ले सकते हैं, तो हम अभी चलते हैं आगे, और आगे जाके वहाँ पर लेते हैं, हम आगे उस समान चाहिए, तो finally guys, हम लोग आगे जा रहे हैं, और यह देखिए, यह cooler वाला काप, जो कि मिट्टी का काप बोलते हैं, यह काप बहुत ही famous काप है, यह चलिए हम भी ए लेते हैं, एक काप ले लिया हमने, और हमारे उसमें रख देते हैं, टॉली पे रख दिया, और यह देखिए, यह है बरतन का एरिया, आपको कुछ भी बरतन चाहिए, पेसर कुकर, या कुछ भी चाहिए, आप बरतन टाइप का, तो वह आपको यहां से मिल जाएगा, और य फाइनली गाइस, अभी हम देखिए, इस साइड आ गए हो, और वाइल ले रहा है कुछ, तो यहां से हम भी लेंगे, सार बगारा भी लेंगे, एक काप, यह देखिए, काप भी लेंगे, एक काप सेड भी लेना है, तो देखिए, यह बरतन बगारा, काप बगारा, इस साइ हमने ले लिया अभी और भी बहुत सारे लेना बांकी है तो चलिए आगे और लेते हैं ये देखिए काब कुलर काब मिट्टी वाला बहुत ही अच्छा है 19 रुपिस सम्थिंग ऐसा ही कुछ आया था तो चलिए और आगे चलते हैं और देखते हैं क्या क्या अच्छा लगता है वो लेंगे ये देखिए ये है आपका तावा बगारा ये देखिए तावा है तो आगे चलते हैं इसे हमें लहीं लेना है बहुत ही अच्छा है ये देखिए इनका प्राइज जो है प्राइज यहां पर लिखा हुआ है आपको जो जो चाहिए आप ले सकते हैं डॉंट वारी से एकदम यह सार्फ एकसल एकसल लेते हैं यह सार्फ लेंगे हम भी तो फोर केजी वाला हमने एक सार्फ ले लिया बहुत ही अच्छा है वो और सामने बहुत भी आगे चलते हैं देखते हैं क्या क्या अच्छा मिलता है बहुत ही सस्ते में मिल गया है यहां पर भी ऐसे नहीं तो बहुत ही महंगा यहां पर भी सस्ते मिल जाता है कोई नहीं तो चलते हैं और आगे यह देखिए निमकीन बगारा है तो यह हमने दो ले लेते हैं यहाँ पर वान गेट वान फ्री लिखा हुआ है तो दो लेते हैं एक का प्राइज हमें देना पड़ेगा तो चलिए हमने दो निम्किन बगारा भी ले लिया यह आठे का साइड है यहाँ से आठा ले सकते हैं इस एरिया में आठा आठा दो सो निरानवे और तीन सो बहुत सारे का प्राइज है जो भी चाहिए आप ले सकते हैं यह देखिए यह वाला एरिया आपका देखिए चावल गेहू कितने रुपे किले वो भी लिखाया और बेसन जो भी चाहिए यहां से भी आप ले सकते हैं तो यह भी खुला हुआ भी चीच यहां पर आपको मिल जाता है यह देखिए तो चलिए और आगे चलते हैं आगे और भी बहुत कुछ यहां पर देखिए यह है सबजी इस साइड आपको सबजी मिलेगा इसके अंदर ही सब कपड़े कपड़े से लेके चावल से लेके तेल से लेके यहाँ पे देखिए यह यह आपका ओएल ओएल लेना है हमें भी तो और देखिए यह जूस का एरिया जो भी जूस चाहिए आप ले सकते हैं यह देखिए वाव देस रुपे में लिखा हुआ है लसी यह भी हम तीन ले लेते हैं खाने के लिए तो तीन ले लिया और यहाँ पे हम खा नहीं सकते हैं क्योंकि इसका बिल नहीं बना तो जब इनका बिल बनेगा तभी हम खा सकते हैं तो फाइनली गाइस देखिए हमने बहुत सारे चीजे ले लिये हैं ये देखिए एक पानी गरम करने वाला भी ले लिया कोलगट भी ले लिया देखिए बिस्किट भी ले लिया बहुत सारे ये ही भर गया बहुत होई डो गया ये तो हम बिल करेंगे वो भी आप लोग को दिखाऊंगा मैं तो ब्लॉग में बने रही है तो फाइनली गाइस हमने हमें जो जो लेना था ले लिये हैं जो जो अच्छा लग रहा था ले लिया और अभी फाइनली हम निकाल रहे हैं और यहां पर हम बिल करेंगे बिल करके उसके बाद निकालेंगे तो finally guys देखी ये counter पे में आ गया और अभी सब एक एक करके उठा के दे रहा हूँ सब का bill कर रहा है तो bill कर लिया finally bill कर लिया और हमने अभी निकाल गया ये देखिए बैग में डाल दिया ये दो वेक समान हो गया हमारा हमारा total bill आया something 2495 रुपे ऐसा आया हमारा वाओ देखिए 2495 रुपे इतना आ गया अपना जो bill आया तो ये सब सौपिंग करने के बाद यहां पे counter पे bill बन गया और finally guys हमने ले लिया और अभी चलते हैं घर तो आज का एक छोटा सा ब्लोक तब लोक अच्छा लगे तो लाइक कॉमेंट सेर जरूर करें और मेरा चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें अस्सलाम अलेकूम और रहमतुल्व